हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। आज के वीडियो में आज हम जानने वाले हैं कि लड़का होने के टाइम पर हमारी बॉडी में कौन-कौन से चेंजेस आने स्टार्ट हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, लड़का होने के टाइम पर हमारी बॉडी में कौन-कौन से बदलाव दिखने लगते हैं। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहती हैं तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों क्या होता है, महिला की प्रेगनेंसी कंफर्म होते ही उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता। वो बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होने लगती हैं, बहुत ज़्यादा उत्सुकता होने लगती है कि आने वाला बेबी क्या होगा। दो, दोस्तों वैसे तो हमें क्लियरली पता अल्ट्रासाउंड के ज़रिए से ही लगता है कि आने वाला बच्चा लड़का होगा या फिर लड़की होगी, लेकिन दोस्तों ये भारत में कई देशों में बैन है, इसलिए हमें ये कदम बिल्कुल भी नहीं उठाना चाहिए। अल्ट्रासाउंड के ज़रिए से बेबी का जेंडर पता करने की आप कभी भी कोशिश ना करें, कभी ये काम बिल्कुल भी ना करें, आपको बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आज हम जो हमारी गांव की दादी होती है ना, उन्हें बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है, तो उनके द्वारा बताए गए कुछ लक्षणों के बारे में आप लोगों से चर्चा करूंगी, जिससे कि आपकी उत्सुकता कम हो सकती है और आप अनुमान भी लगा सकती हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे ना गाइस तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों को छोटा सा डिस्क्लेमर ज़रूर देना चाहूँगी। दोस्तों देखिए, हमारा मतलब वीडियो बनाने का मतलब ये नहीं है कि मैं बेटा बेटी में भेदभाव कर रही हूँ, आप ऐसा बिल्कुल भी ना सोचें। हमारे लिए बेटा हो या फिर बेटी हो, दोनों ही बच्चे बराबर हैं, ठीक है। तो आप भी कभी भी गलत कदम नहीं उठाइएगा इस वीडियो को देखकर, और कभी भी बेटा बेटी में भेदभाव नहीं करिएगा। तो चलिए दोस्तों आप जान लेते हैं कि कौन-कौन से लक्षण होते हैं जो हमारी बॉडी में दिखने स्टार्ट हो जाते हैं। खास करके शुरुआती महीनों में लड़का होने के लक्षण क्या-क्या होते हैं, तो वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जिन गर्भवती स्त्रियों को शुरुआती महीनों से ही उल्टियाँ, जी हाँ दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, जो भी लक्षणों के बारे में बताऊंगी बिल्कुल सही लक्षणों के बारे में आप लोगों से बातें शेयर करूंगी। तो दोस्तों उल्टियों के ऊपर बहुत ज़्यादा चर्चा होती है, तो वो दोस्तों ये होती है कि जब हमारे पेट में लड़का होता है तो हमें उल्टियों की प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं होती है। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि अगर गर्भवती स्त्री को बहुत ही कम उल्टियाँ आती हैं, शुरुआती महीनों से वोमिटिंग की प्रॉब्लम ज़्यादा नहीं होती है, तो दोस्तों ऐसे में लड़का होने के चांस ज़्यादा होते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। अगर आपको शुरुआती महीनों से ही मॉर्निंग सिकनेस बिल्कुल भी नहीं हो रही है या फिर कम हो रही है तो ये लड़का होने का संकेत माना जाता है। चलिए गाइस अब जान लेते हैं नेक्स्ट लक्षण के बारे में और कौन-कौन से लक्षण होते हैं जो शुरुआती महीनों में दिखने लगते हैं, खास करके बॉय होने के टाइम पर।
दोस्तों ऐसा माना जा माना जाता है दोस्तों कि जब गर्भवती स्त्रियां खाना खाती हैं और उनके मुंह का टेस्ट बिल्कुल कड़वा हो जाए, खाने में कोई भी स्वाद ना लगे। दोस्तों मैं जो लक्षणों के बारे में बात कर रही हूँ वो शुरुआती महीनों में ज़्यादा देखने को मिलते हैं। दोस्तों अगर आप जैसे खाना खाती हैं, आपका फर्स्ट ट्राइमेस्टर चल रहा है और ये लक्षण आप में दिखे हैं, आप खाना खाती हैं, आपको खाने में बिल्कुल भी टेस्ट नहीं लगता है, आपका मुंह कड़वा हो जाता है, आप, आप जैसे रोटियां खाती हैं वो भी आपको कड़वी लगती हैं, तो कहने का मतलब आपके खाने में बहुत ज़्यादा चेंजमेंट आ जाए, मुंह का टेस्ट चला जाए, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जिन गर्भवती स्त्रियों के मुंह का स्वाद छिन जाए, मुंह का स्वाद चला जाए, तो ऐसे में दोस्तों बेबी बॉय होने का लक्षण माना जाता है। तो दोस्तों चलिए अब जान लेते हैं नेक्स्ट लक्षण के बारे में। दोस्तों अगर आप प्रेग्नेंट हैं और गर्भ अवस्था के दौरान आपके निप्पल में भी चेंजेस बहुत ज़्यादा आने लगते हैं। जब हमने बेबी बॉय को कंसीव किया होता है तो हमारे निप्पल में बहुत ज़्यादा चेंजेस आते हैं। वो कौन से चेंजेस आते हैं वो भी ज़रा सुन लीजिएगा। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जब गर्भवती के गर्भवती के निप्पल बहुत ज़्यादा कालापन पड़ने लगे, जी हाँ दोस्तों, निप्पल में बहुत ज़्यादा कालापन पड़ने लगे, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि आपने बेबी बॉय को कंसीव किया हुआ है। वहीं आपके ब्रेस्ट में भी बहुत ज़्यादा बदलाव देखने को मिलता है। बदलाव कैसा देखने को मिलता है, आपकी जो ब्रेस्ट होते हैं उसकी स्किन भी डार्क होने लगती है, बहुत ज़्यादा काली पड़ने लगती है। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि लड़के के टाइम पर हमारे ब्रेस्ट और निप्पल बहुत ज़्यादा डार्क हो जाते हैं, काले पड़ने लगते हैं और एक जो ब्रेस्ट का साइज़ है वो भी थोड़ा चेंज होता है, मतलब ब्रेस्ट में बहुत ज़्यादा, दोनों ब्रेस्ट में बहुत ज़्यादा बदलाव देखने को आपको मिल सकता है। एक ब्रेस्ट छोटा या बड़ा भी हो सकता है। तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि ऐसी स्थिति में आपने बेबी बॉय को कंसीव किया हुआ है। तो चलिए दोस्तों आप जान लेते हैं एक और सिम्टम के बारे में। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जिन गर्भवती स्त्री ने, जिन गर्भवती महिलाओं ने लड़के को यानी कि बेबी बॉय को कंसीव किया होता है तो उनके बालों में बहुत ज़्यादा बदलाव देखने को मिलता है। खास करके शुरुआती महीनों से ही उनके बाल बहुत ज़्यादा रूखे हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत ज़्यादा अगर आपके बालों में रूखापन आ गया है या फिर आपके प्रेगनेंसी के टाइम पर बाल बहुत झड़ने लगे हैं तो दोस्तों ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है। माना जाता है कि लड़का होने के टाइम पर हमारे बालों में बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, जिसकी वजह से वो गिरने लगते हैं, झड़ने लगते हैं, बहुत ज़्यादा ड्राईनेस हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा ड्राई ड्राईपन आ जाता है बालों में। तो दोस्तों ये थे कुछ लक्षण जो हमारी गांव की दादी अक्सर इन लक्षणों के बारे में हमें बताया करती हैं। तो आज मैंने गांव की दादी नानी के आधार पर ही आप लोगों से सारे लक्षणों के बारे में बात की है। वैसे तो ये जो भी जानकारी है इंटरनेट पर पहले से ही उपलब्ध है, तो आप इस वीडियो को कृपया गलत तरीके से बिल्कुल भी नहीं देखिएगा।
आप लगाने को अंदाज़ा ही लगा सकती हैं, लेकिन दोस्तों 100% कभी भी श्योर मत होइएगा, क्योंकि दोस्तों इन लक्षणों का कोई भी साइंटिफिकली हमारे पास प्रूफ नहीं होता है। इसलिए गर्भवती महिला को कभी भी 100% श्योर मत होइएगा कि अगर आप में ये सब मैच करे तो आपको बॉय ही होगा, ऐसा ज़रूरी बिल्कुल भी नहीं होता है मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि हर महिला की बॉडी अपने अपने हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड करती है। तो कभी भी आप 100% श्योर मत होइएगा। तो दोस्तों आशा करते हैं ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपने बेबी का ज़रूर ध्यान रखिएगा।